python सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। python प्रोग्रामिंग में आज का हमारा टॉपिक है मॉड्यूल। सबसे पहले हम आपको बताएंगे मॉड्यूल क्या होता है, उसके बाद फुल एक्सप्लेनेशन मतलब modules का टाइप और इन्हें हम किस तरीके से अपने python प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं, इनका एडवांटेज ले सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मॉड्यूल का मतलब क्या होता है, मॉड्यूल क्या होता है आपको वो पता होना चाहिए। Modules are nothing but group of functions, variables and classes that are saved to a files. अगर आप किसी python फाइल में बहुत सारे फंक्शंस बना के रखे हैं, बहुत सारे वेरिएबल्स है आपके पास, बहुत सारे क्लासेस आपने डिफाइन कर रखा है और किसी python फाइल में उसे सेव करके रखा हुआ है और उसे दूसरे python फाइल में यूज़ करना चाहते हैं, तब आप यूज़ करेंगे मॉड्यूल। ठीक है, मॉड्यूल यूज़ करने का मेन पर्पस होता है कोड रीयूजेबिलिटी। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए आपने पहले से ही एक python प्रोजेक्ट बना लिया है, अब आप उसी टाइप का एक दूसरा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो आप पहले वाले प्रोजेक्ट के कोड को दूसरे वाले में डायरेक्टली इंपोर्ट कर सकते हैं मॉड्यूल की मदद से। इंपोर्ट करने के लिए आपको एक इंपोर्ट कीवर्ड यूज़ करना पड़ेगा python में, और आपको पहले वाले मॉड्यूल का नेम यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो इससे क्या होगा, आपके नए वाले प्रोजेक्ट में आपका पुराना वाला प्रोजेक्ट का जो भी कोड था वो इंपोर्ट हो जाएगा, आपको नए वाले प्रोजेक्ट में फिर पूरा कोड लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, मॉड्यूल यूज़ करने से हमारा टाइम भी बचता है, कोड भी हम रीयूज़ कर सकते हैं। किसी भी python प्रोजेक्ट के कोड को किसी भी दूसरे python प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं हम मॉड्यूल की मदद से, और इसीलिए हम मॉड्यूल का यूज़ करते हैं। अभी मॉड्यूल पर बनाने से पहले आपको पता क्या होना चाहिए, अगर मान लीजिए कोई python फाइल है, उसका नाम है फर्स्ट डॉट पी वाई। सबसे पहले तो कोई भी python फाइल अपने आप में एक मॉड्यूल है। ठीक है, मान लीजिए python फाइल का नाम है फर्स्ट डॉट पी वाई, तो ये हो गया हमारा मॉड्यूल। लेकिन जब आप इसे दूसरे प्रोजेक्ट में यूज़ करेंगे, फर्स्ट डॉट पी वाई को मान लीजिए किसी दूसरे python प्रोजेक्ट में यूज़ कर रहे हैं, तब आप इस मॉड्यूल का नेम भर यूज़ करेंगे। ओनली आपको फर्स्ट यूज़ करना है यूज़ करते समय मॉड्यूल को, ठीक है, किसी दूसरे प्रोजेक्ट में। तो मॉड्यूल दो टाइप का होता है, प्री डिफाइंड मतलब जो पहले से ही डिफाइंड किया जा चुका है, जैसे रैंडम, कैलेंडर, कीवर्ड और भी बहुत सारे होते हैं। ठीक है, यूज़र डिफाइंड जो हम अपना खुद का मॉड्यूल बना सकते हैं python में, जैसे फर्स्ट, अंकुश, अंकित, कुछ भी आप यहाँ पे बना सकते हैं अपना खुद का मॉड्यूल। ठीक है, और दोनों में सेम ही काम है, दोनों में आप कोड को रीयूज ही करेंगे। इसमें पहले से ही python डेवलपर ने कोड लिख दिया है, आप डायरेक्टली इनको इंपोर्ट करके यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप खुद का बनाया हुआ प्रोजेक्ट को किसी दूसरे प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल अगर मैं यूज़र डिफाइंड की बात करूँ मॉड्यूल की, तो यहाँ पे एग्जाम्पल देख लो, समझ में आ जाएगा। मान के चलो एक पहला python फाइल है फर्स्ट डॉट पी वाई, इसमें मैंने एक फंक्शन बनाया हुआ है और उसमें हेलो लिखा हुआ है। अब इस पहले प्रोजेक्ट को हमें दूसरे वाले प्रोजेक्ट में यूज़ करना है, second dot P Y file में यूज़ करना है। ये मेरा नया प्रोजेक्ट है।
तो यूज़ करने के लिए मैं इंपोर्ट कीवर्ड लिखूंगा। उसके बाद यहाँ पे देखो पहले वाले फाइल का नाम था फर्स्ट, तो मॉड्यूल का नेम हम सिर्फ फर्स्ट लेंगे। यहाँ पे मॉड्यूल का नेम हमने ले लिया। उसके बाद इस मॉड्यूल के अंदर एक फंक्शन है, तो यहाँ पे फर्स्ट डॉट फंक्शन का नेम हम लिखेंगे। तो इसका जितना भी कोड लिखा हुआ है इस फंक्शन के अंदर मॉड्यूल में, वो सारा उठ के इस वाले python फाइल में आ चुका है हमारे नए प्रोजेक्ट में। ये हो गया हमारा ओल्ड प्रोजेक्ट और ये हो गया हमारा न्यू प्रोजेक्ट। तो न्यू प्रोजेक्ट में हमारा सारा चीज़ आ गया मॉड्यूल की मदद से। अब हम इन सभी चीज़ों को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आपको प्रैक्टिकली सबसे पहले प्री डिफाइंड मॉड्यूल यूज़ करना सिखाते हैं, उसके बाद यूज़र डिफाइंड का भी प्रैक्टिकल हम देखेंगे। प्रोग्राम में सबसे पहले हम प्री डिफाइंड मॉड्यूल को कैसे यूज़ करते हैं python में वो सीखेंगे। तो सबसे पहले कैलेंडर प्री डिफाइंड मॉड्यूल क्या होता है और उसे यूज़ कैसे करते हैं python प्रोग्राम में वो आपको सीखना पड़ेगा। तो यूज़ करने के लिए आपको सिंपली लिखना पड़ेगा इंपोर्ट एक कीवर्ड है जिसका यूज़ हम किसी भी मॉड्यूल को इंपोर्ट करने के लिए करते हैं, ठीक है। अभी मॉड्यूल का नेम देना पड़ेगा, तो मॉड्यूल का नेम है कैलेंडर, ठीक है। ये हमारे मॉड्यूल का नेम हो गया। अब कैलेंडर मॉड्यूल का यूज़ करके हम किसी भी मंथ का कैलेंडर प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रिंट करने के लिए हम प्रिंट फंक्शन यूज़ करेंगे और अपने मॉड्यूल का नेम देंगे यहाँ पे कैलेंडर डॉट, इसके पास एक फंक्शन होता है मंथ, ठीक है। मंथ फंक्शन दो एट्रीब्यूट लेता है। सबसे पहले आपको ईयर प्रोवाइड करना है, तो मैं 2022 प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसी मंथ का मुझे प्रिंट करना अगस्त का, तो यहाँ पे मैं 8 लिख रहा हूँ, ठीक है। अभी अगर इसे मैं सेव करूँ और मैं प्रोग्राम को यहाँ पे रन करूँ तो यहाँ पे आप आउटपुट स्क्रीन में देख पाएंगे अगस्त मंथ का जो कैलेंडर है वो प्रिंट हो चुका है, ठीक है। तो कितना इजीली हमने कैलेंडर मॉड्यूल की मदद से ये कैलेंडर प्रिंट कर लिया। तो कैलेंडर मॉड्यूल के अंदर ही ये कोड लिखा हुआ है कि ये कैलेंडर कैसे प्रिंट होगा, ठीक है। प्री डिफाइंड मॉड्यूल है, पहले ही डिफाइंड है, हम बस उसे यूज़ कर रहे हैं। मंथ फंक्शन की मदद से हम ये प्रिंट करा पा रहे हैं किसी भी पर्टिकुलर मंथ का कैलेंडर, ठीक है। अगर आपको मान लीजिए जनवरी का करना है तो वन लिख दो, प्रोग्राम को फिर से कर दो आप रन। यहाँ पे देखो अभी जनवरी का प्रिंट हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप कैलेंडर मॉड्यूल यूज़ कर सकते हैं। अभी एक और प्री डिफाइंड होता है, बहुत सारे होते हैं, एक मैं और बता देता हूँ, कीवर्ड। इसकी मदद से python में कितने रिजर्व वर्ड है आप वो जान सकते हैं, आप वो प्रिंट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कीवर्ड, उसके पास इसके भी एट्रीब्यूट होते हैं। जैसे कैलेंडर के पास मंथ था, कीवर्ड मॉड्यूल के पास के डब्ल्यू लिस्ट है, जिसकी मदद से इस के डब्ल्यू लिस्ट एट्रीब्यूट की मदद से हम python में कितने कीवर्ड हैं लिस्ट के फॉर्म में देख सकते हैं। तो प्रोग्राम को रन करूं अगर मैं, तो अभी देखो python में जितने भी कीवर्ड है वो यहाँ पे प्रिंट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये प्री डिफाइंड मॉड्यूल है जिन्हें आप डायरेक्टली इंपोर्ट करो और यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है। अब यूज़र डिफाइंड मॉड्यूल भी आपको समझना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने आउटपुट कंसोल को मिनिमाइज़ करते हैं और तो दो विंडो ओपन करते हैं, ठीक है।
यहाँ पे एक और python फाइल है अपने पास, ये रही, ठीक है। और ये आउटपुट वाला को मिनिमाइज़ करते हैं अभी। तो अब यूज़र डिफाइंड का हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, तो यूज़र डिफाइंड लिखेंगे। तो यूज़र डिफाइंड मॉड्यूल मतलब आपको खुद का मॉड्यूल बनाना पड़ेगा और आप बना सकते हैं python में। जैसे यहाँ पे हमारे फाइल का नाम है फर्स्ट डॉट पी वाई, इस वाले python फाइल का नाम है फर्स्ट डॉट पी वाई और इस वाले python फाइल का नाम है सेकंड डॉट पी वाई। दोनों फाइल अपने आप में एक मॉड्यूल है। लेकिन मान लो मैंने पहले वाले प्रोजेक्ट में, पहले वाले python फाइल में एक प्रोग्राम लिखा, मैंने एक फंक्शन यहाँ पे डिफाइन किया शो, ठीक है, और इसमें मैंने मैसेज प्रिंट कर दिया सिंपली हाय अंकुश, ठीक है, ये मैसेज मैंने यहाँ पे प्रिंट कर दिया। तो फंक्शन यहाँ पे डिफाइन हो गया, कमेंट में लिख देता हूँ ये हमने क्या किया, फंक्शन डिफाइन किया है। अब फंक्शन जब भी बनाते हैं तो उन्हें कॉल भी करना होता है, तभी आप उन्हें यूज़ कर पाएंगे, बिना कॉल करे यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे कॉल कर लेते हैं शो, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हमने फंक्शन को कॉल किया है। अगर मैं इस प्रोग्राम को सेव करूँ और यहीं पे रन कर दूँ, अभी कोई मॉड्यूल मैंने यूज़ नहीं किया है, ठीक है, तो यहाँ पे आउटपुट में देखो आउटपुट आ चुका है हाय अंकुश, ठीक है। अब इस कोड को, इस पहले वाले प्रोजेक्ट को हम सेकंड वाले में कैसे यूज़ करेंगे आपको वो सीख रहा है, यही होगा यूज़र डिफाइंड मॉड्यूल। तो इस वाले में कैसे हम यूज़ करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ अब, ठीक है। आपको लिखना पड़ेगा इंपोर्ट मॉड्यूल, इंपोर्ट करने जा रहे हैं हम, मॉड्यूल का नाम है फर्स्ट डॉट पी वाई, लेकिन यूज़ करते समय ओनली हम नेम यूज़ करेंगे फर्स्ट, ठीक है, एक्सटेंशन यूज़ नहीं करेंगे। अब रिजल्ट के फॉर्म में प्रिंट करना है तो यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट, उसके बाद मॉड्यूल का नेम फर्स्ट, जैसे प्री डिफाइंड में होता था यूज़र डिफाइंड में भी सेम, फर्स्ट डॉट इसका कौन सा फंक्शन, शो फंक्शन, तो यहाँ पे लिखेंगे शो, ठीक है। हमने फंक्शन को यहीं पे कॉल कर लिया इस बार, तो अब हमें यहाँ पे कॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हम इस वाले फाइल को रन करेंगे, सेकंड वाले फाइल को रन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सेकंड वाली फाइल को रन करा तो यहाँ पे देखो हाई अंकुश रिजल्ट प्रिंट हो चुका है। ये नन प्रिंट हुआ, नन मतलब नथिंग, ठीक है, इसको इग्नोर करो। रिजल्ट हमारा आ चुका है। सेकंड वाली फाइल को हमने रन किया फिर भी हमारा रिजल्ट आया है, ठीक है। अब मान लो हम इसमें बहुत सारे फंक्शन बना दिए हैं इस फाइल में, इसी को क्या करते हैं, कॉपी करते हैं। ग्रुप के फॉर्म में हो सकते हैं, बहुत सारे फंक्शन हो सकते हैं, बहुत सारे वेरिएबल हो सकते हैं, बहुत सारे क्लासेस हो सकते हैं, आप जो भी डिफाइन करो।
ठीक है, एक और फंक्शन मान लो यहाँ पे डिस्प कर दिया मैंने और यहाँ पे हाय अंकित प्रिंट कर दिया, हाय नहीं हेलो। ठीक है, अब आते हैं अपने सेकंड वाले प्रोजेक्ट में, इसको सेव कर लेते हैं और सेकंड वाले में आते हैं। अभी मान लो मुझे सेकंड वाले फंक्शन को भी एक्सेस करना है अपने इस प्रोजेक्ट में, तो यहाँ पे फिर से लिखना पड़ेगा मुझे फर्स्ट डॉट फंक्शन का नाम डिस्प। ठीक है, कॉल करेंगे बस। अब अगर इसको सेव करें और रन करें तो अभी देखिए दोनों रिजल्ट आएगा। सबसे पहले देखो हाय अंकुश प्रिंट हुआ है, नन मतलब इग्नोर करो इसको। उसके बाद हमारा क्या प्रिंट हुआ है, हाय हेलो अंकित भी प्रिंट हुआ है। और यहाँ पे मैं python I D L E में कोडिंग कर रहा हूँ इसलिए नन मिल रहा है। अगर आप वी एस कोड में करेंगे तो आपको ये नन नहीं दिखेगा। ठीक है, अभी मान लो यहाँ पे एक और चीज़ आप याद रखो, आप सेकंड वाले अपने फाइल में और भी कोड कर सकते, खुद का कोड भी लिख सकते। जैसे जैसे यहाँ पे लिख देता हूँ मैं अपने सिटी का नेम जमशेदपुर। ठीक है, तो ये सेकंड वाली फाइल का कोड है तो ये भी प्रिंट होगा। ठीक है, और पहले वाले फाइल का सारा कोड भी प्रिंट होगा। देखो पहली वाली फाइल के सब कुछ यूज़ किए हम यहाँ तक, उसके बाद ये एक्स्ट्रा यहाँ पे यूज़ कर लिए। तो ये हो गया हमारा यूज़र डिफाइंड मॉड्यूल जिसको हम खुद से बनाते हैं। ठीक है, और एक मॉड्यूल को दूसरे मॉड्यूल में हम कैसे यूज़ कर सकते हैं मैंने आपको वो भी दिखाया। अभी और भी सारी चीज़ें हैं, चलिए उन्हें क्लियर करते हैं।
इसके अंदर सपोज एक दो और मेथड है, मान लीजिए कि हाँ मेरे पास कैलकुलेटर मेथड भी है सपोज, ठीक है। तो अब हम लोग कैलकुलेटर को भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, कैलकुलेटर को भी यूज कर सकते हैं। कैसे, मैं यहाँ लिखता हूँ फंक्शंस डॉट कैलकुलेटर और यहाँ पर मैं वैल्यू पास कर दूंगा। क्या पास कर दूंगा, सपोज मैंने यहाँ पे पास कर दिया दो वैल्यू टेन कॉमा थर्टी, अभी उसका वैल्यू भी प्रिंट हो जाएगा, एडिशन सब्सट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन सब कुछ यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सब कुछ यहाँ पे प्रिंट हो गया, क्लियर है। तो ये यूज होता है फंक्शंस का। और हम लोगों को यहाँ पर क्या बार बार फंक्शन फंक्शंस लिखना पड़ रहा है। मैं चाहता हूँ कि नहीं, मैं चाहता हूँ कि कोई पार्टिकुलर, कोई पार्टिकुलर मेथड को ही इंपोर्ट कराना, सारे के सारे इसके अंदर जितने भी फंक्शन लिखे हुए हैं मैं नहीं चाहता सब कुछ इंपोर्ट हो जाए इसके अंदर, मैं चाहता हूँ सिर्फ कैलकुलेटर ही इसके अंदर प्रिंट हो। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यूज करेंगे फ्रॉम कीवर्ड का, ठीक है, फ्रॉम कीवर्ड का, फ्रॉम और अपने उस मॉड्यूल का नाम, मॉड्यूल का नाम हम लोग क्या, फंक्शंस, इंपोर्ट क्या चाहते हो आप उस फंक्शन से, आप क्या अवेलेबल करना चाहते हो इस फाइल के अंदर। मैं चाहता हूँ सिर्फ ग्रीट नाम का ही फंक्शन इसके अंदर अवेलेबल हो, बाकी कुछ भी अवेलेबल नहीं हो।
तो अभी क्या होगा हम लोगों का, ग्रीट यहाँ पर डायरेक्टली प्रिंट करेंगे तो ये इसके अंदर अवेलेबल है, ग्रीट का वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। लेकिन हम लोग कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि कैलकुलेट के हमने यहाँ पर इंपोर्ट नहीं करवाया है, इसलिए कैलकुलेट में हम लोगों का एरर आ जाएगा। ठीक है, गुड इवनिंग गेस्ट, पहला लाइन एग्जीक्यूट हो गया, लेकिन कैलकुलेटर यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। क्यों नहीं अवेलेबल है? क्योंकि हमने कैलकुलेटर को अवेलेबल नहीं करवाया है। अब यहाँ पर हम लोग कॉमा देकर के कैलकुलेटर को भी ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मल्टीपल वैल्यू को भी ला सकते हैं, आ जाएगा। ठीक है, आ गया, कैलकुलेटर भी आ गया है और ये भी आ गया। ठीक है, अगर हम लोग चाहते हैं कि सबका इंडिविजुअल नाम नहीं देना, हम चाहते हैं कि उस फंक्शन के अंदर जितने भी चीज़ हैं, जितने भी चीज़ हैं सारे के सारे आ जाएं, हम लोग यूज करेंगे उसके लिए एस्ट्रिक्स सिंबल का। एस्ट्रिक्स मतलब ऑल। ठीक है, अब क्या करेगा ये फंक्शन के अंदर जितने भी मेरे फंक्शन या वेरिएबल हैं सब कुछ इस फाइल के अंदर आ जाएंगे। अभी रन करूंगा मैं, दोनों रन हो जाएगा, दोनों रन हो जाएगा। ठीक है, तो ये तीन चार तरीके से मैंने आप लोगों को बता दिए। यहाँ पर एक और टॉपिक है अलायसिंग, यानी कि जो भी वैल्यू हम लोग यहाँ पर इंपोर्ट करवाएंगे, जो भी वैल्यू यहाँ पर हम लोग इंपोर्ट कराएंगे उसका हम लोग कोई नाम देना चाहें तो दे सकते हैं। ठीक है, जैसे ग्रीट नाम का जो फंक्शन था इसको हम लोग देना चाहते हैं कोई और नाम, जैसे हम लोग देना चाहते हैं इसे विश, तो with the help of as keyword हम लोग यूज कर सकते हैं, कोई भी नया नाम इसे दे सकते हैं। अब इस ग्रीट को किस नाम से जाना जाएगा? अब इस ग्रीट नाम के फंक्शन को जाना जाएगा विश नाम के फंक्शन से। अब हम लोग अगर ग्रीट लिखते भी हैं तो नहीं, ये इस ग्रीट को ये नहीं समझ, समझ पाएगा, हम लोगों को एक एरर रिटर्न करेगा। ठीक है, ये इस ग्रीट को जानता ही नहीं है। ठीक है, अब हम लोगों को क्या यूज करना होगा, यहाँ पर यूज करना होगा विश। ठीक है, विश। अब विश ही काम करेगा एज अ ग्रीट। ठीक है, काम कर रहा है ना, ओके। इसका हम लोगों को कब यूज पड़ेगा? दो केस में हम लोग मॉड्यूल को अलायस करते हैं। मॉड्यूल अलायसिंग कब करते हैं हम लोग? दो केस में। एक ठो तो कोई बड़ा सा नाम हो, हम लोग चाहते हैं कि कोई आ, ऐसा नाम लिख दूं उसके जगह पे जो कि रीडेबल ज़्यादा हो। ठीक है, मतलब जो रीडेबल हो, यानी कि नेम प्रॉब्लम की वजह से नाम का जो प्रॉब्लम हो आ, उसकी वजह से अगर हम लोग चाहते हैं कोई इजी नेम आ जाए, सपोज टू इम्प्रूव रीडेबिलिटी, ठीक है, रीडेबिलिटी को बढ़ाने के लिए हम लोग यूज करते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा नाम दे सकते हैं जिसमें हम लोग ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, कुछ भी नाम दे सकते हैं हम लोग। ठीक है, दूसरा हम लोग कहाँ पे यूज कर सकते हैं, दूसरा हम लोग यूज कर सकते हैं सपोज हमारे पास दो फंक्शन मतलब दो मॉड्यूल हो, ठीक है, दोनों मॉड्यूल के अंदर हमारा अगर कैलकुलेटर नाम का ही मेथड रहा या तो फंक्शन रहा तो हम लोग कैसे डिस्टिंग्विश कर पाएंगे कि ये कौन सा फंक्शन, ये कौन सा मॉड्यूल से आया है और वो कौन सा मॉड्यूल से आया है। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे एक आपको एग्जांपल देता हूँ, मैं यहाँ पे एक और फाइल बनाता हूँ, इसका नाम रखता हूँ just test dot P Y. ठीक है, और इसके अंदर मैं भी एक फंक्शन बनाता हूँ डी एफ ग्रीट, यहाँ पे मैं प्रिंट करता हूँ print just another another greet, ठीक, अनदर ग्रेट। और मैं चाहता हूँ इस ग्रेट इस ग्रेट फंक्शन को भी इंपोर्ट करना किसके अंदर, modules डॉट पी वाई के अंदर। तो हम लोग, मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, मैं यहाँ लिखूंगा from from test import greet. आपने देखा यहाँ पर, यहाँ पर ये प्रॉब्लम हो गया ना हम लोगों का। दो या दो से ज़्यादा modules के अंदर भी क्या हो सकता है, सेम फंक्शन नेम हो सकते हैं या सेम वेरिएबल नेम, ठीक है। उससे बचने के लिए, यानी कि नेम कॉन्फ्लिक्टिंग से बचने के लिए हम लोग यूज करते हैं क्या, एज का इस्तेमाल, यानी हम लोग करते हैं अलायसिंग मेथड, हम लोग करते हैं मॉड्यूल अलायसिंग। अभी मैं प्रिंट करता हूँ ग्रीट को तो क्या आएगा आउटपुट, इसका वैल्यू प्रिंट होगा ना कि इसका, ठीक है, ठीक है, जस्ट अनदर की ग्रेट, ठीक है, इसका वैल्यू प्रिंट हो गया। लेकिन मैं चाहता हूं कि इसे भी इंपोर्ट कर लूं और इसे भी इंपोर्ट इंपोर्ट कर लूं, तो इन दोनों का नाम डिस्टिंग्विश करने के लिए हम लोग दोनों में से किसी एक को दूसरा नाम दे देंगे या दोनों को भी दे सकते हैं। हम लोग यूज़ करेंगे एज, यहाँ कुछ और नाम दे देते हैं, ग्रेट ऑफ फंक्शंस, यहाँ पे हम लोग नाम दे देंगे as greet of test. Alright, अब हम लोग यहाँ पर दोनों का दोनों प्रॉब्लम मेरा सॉल्व हो गया। हम लोग यहाँ लिखेंगे ग्रेट ऑफ फंक्शन को जब कॉल करेंगे तो ऊपर वाला ग्रेट ऑफ फंक्शन कॉल हो जाएगा, नीचे वाला नहीं होगा, ठीक है। और greet of greet of test को जब हम लोग कॉल करेंगे तो नीचे वाला फंक्शन कॉल हो जाएगा, ठीक है, नीचे वाले मॉड्यूल के अंदर जो फंक्शन है वो कॉल हो जाएगा। ऑलराइट ऑलराइट, तो इसलिए हम लोग यूज करते हैं मॉड्यूल अलायसिंग का। मैं यहाँ लिख देता हूँ to prevent name conflicting. Alright, तो हम लोगों को जितना हम लोगों का जितना सिलेबस था कोर python के अंदर, हमने वो सारा कवर कर दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ ये टॉपिक आप लोगों को इजीली समझ में आ जाएंगे। अगर आपके मन में कुछ भी डाउट होते हैं, कुछ भी डाउट होते हैं इन टॉपिक के रिगार्डिंग, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में बेहिचक होकर के पूछिए, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब दूंगा। Alright alright.